आपक्र आप सेटी और स्टेंथ आप पॉंडिंग रोप किना रता है यह रता है टेन क्यों टेन रखते हैं इसका कभी हम चचा करेंगे जो रिग्लोर इस्टूट्स को प्लास रहेगा उसमें चचा करेंगे इसका 10 क्यों रखते हैं ठीक है इसके बार में अचा यह बताई यह यह इस पाइज डूर रूजो रूप होता है कहां इस्तेमाल करते हैं इस प्लाइज ब्रोब यूज़ डायेक्ट के लिए के डले सालेज के लिए स्पाइज लूप सेल भी यूज़ प्लेजिद समाझ आता है कि इस प्लैसिंग पेसी हलता है या या इस्तेस्पiphो से जोग दूट गया या धायेफ टालेज के लिए नहीं किरेंगे बैकर डायेच के लिए टॉप प्लेंट पर आपका रहता है इंग्याइन वहां से आपका टॉप नीचे जाएगा ठीक है क्या जटाएगा जर्किंग होगा एक दूसरा जो नीचे दो ऑपर खेचेगा लोडेक टॉप को तो क्या लगेगा ताकत लगेगा जी आपने ज्वेंट किया हुआ यदि लेट लेट लुप रहेगा तो वहां तो थानी खतम हो गया अब कहां बचेगा एंडलेस रोप के लिए जो लेस रोप हालेज का जो रोप होता है उसमें उसको जट्का भी लगता ताकत भी नहीं लगता है ठीक है है अच्छा आपको हमें चीज बताना चाहेंगे बोलना च कर्यां कि अपर कम से कम एक तो पक्का आपका हैं सी क्यूंत पुर्सम से पहले हम सभी को एक बार कहें लिए कि क्या-क्या चीज़ होता है आप लोग देखे होंगे क्या क्या देखें इसके अलावा आप नाम सुने होंगे बेकिस इस्टाप ब्लाग का किसका नाम सुने होंगे इस्टाप ब्लॉक ठीक है यह इस्टाप ब्लाग जो भी इंक्लाइंट प्लियोन हुगा उसके टॉप में लगाते हैं कहां पर लगाते हैं इस्टाप ब्लाग के नीचे क्या लगाते हैं रन अवे सुईच लगाते हैं लगाती है ठीक है रन अवे स्विच को अपरेट करने चाहवा उसको फार देता आपका चे हूँ को पर देगा ठाकवे लोगा ठीक है रन-वे स्विच ओर स्टा विलाक के बीच का डिस्टेश कीतना होता है इस टाइप का चीज़ा पूछा रहा सकता है डिस्टेंस बिट्वें इस्टाप लॉपक इस्टाप लॉपक इस्टाप लॉपक एंड रन अवे स्वीच रन अवे स्वीच आपका से टाप टाप होता को में पांच दल जो उस वहां के मेनेजर फिक्स करते हैं उसका जो एक से टाप टाप होगा उस उतना लंबाई प्लस दस मिटर और प्लस रखते हैं उतना दूरी पर क्या रहेगा आपका इस्टाप लॉपक के बाल प्रण अवे स्वीच र देट और टॉपक टॉपक टेन मीटर ठीक है और क्या देखे भाईया कभी डायरेक्ट टालेज में जब लोडेट टब उपर चर्थे वह जाता हूं उसकी पीछे में को एक लोगा लगाते देखा है उसको बहते हैं बेक स्टे आउर ड्रेग क्या बहते हैं जी बेक में लग उसके उपार से टॉप गुजर जाता है तो दब जाता है लेकिन जैसे ही टॉप गुजर तो खड़ा हो जाता है ताकि पीछे नहीं आने देगा ठीक है वो मंकी केज का रहता मिया से ओपर केज का रहता है एंड्लेस में और यह में त्व जो लोडेट टॉप जब यह पीछे आने से रोपता तो जाजरेल कहा जाने से रोपता है जाजरेल फारवर्ट फारवर्ट जो मुमेंट है उसको रेस्टिक्ट करने के लिए जाजरेल रहता है इसके उपर पका पूछा जाएगा बाभू टब्री रेलर कितने कितने दूरी पर लगते हैं क्या लगते है यह सब क्या है जो बता रहे है क्या बता रहता है इसे टोछ ठीक है क्या बता है ग्यांत आफ यह क्लाने के तौप र्नवेश पीच उसके नीचे रहता है इन दोनों के बीच का डिस्ट्रेस कितना होता है जो सेट अप्टाब है उसका लंबाई प्लस दस मिटर बेक इस्टी और डेक जब लोडेट टॉप इंक्लेट में उपल के तब जा रहा हो तो उसके लास्ट वाले टॉप के पीछह लगा देते ताकि कभी कोई कारण से टॉप पीचे आए तो उसको रोब देगा जॉजरेल फारवर्ट मुमेंट को रोपने लगाता अक्टाब्री मीटर के इन पेवल पे लगाते है ठीक है इसमें से कोई ना कोई एक एक्जाम में एट एमसी क्यू पक्ता आएगा जो हम बता रहें सब्सक्रिक डेवाइसेस में से और हम स्टाटिक में चलों केदे सिगनली सिगनली कम लगाएंगे वाबूर थे आपका हॉलेज रोट का लेंथ जो है यह आपका कर्वेयर का लेंथ जो है वो 30 मिटर से अधिक है तब आपको क्या प्रॉइट करना होगा सिगनली ठीक है उसके बाद क्या प्रॉइट ना को प्रॉइट करेंगे सब चिछकाइद से लेकर के जुआ हो आपका आफ्सेली करके जो आपका होलेज आए या करण लेंग कितना रहेगा तब प्रॉइट कीजिएगा ट्रॉइट को आप को निटान थी कुटीजुंड जान रहेगा और आपका जो भी सिग्नली इसका हम डिसक्राइब करेंगे कितना होगा कितना रहना चाहिए यह कैसे होता है उसका एक दिन हम इंटिन सब्सक्राइब करेंगे इसके बाद यहोगया सब मेन होड कि क्या होता है कभी आप लोगन का इंस्पेक्शन किये होंगे जो आपका होता है उसके एक प्रफ हमको मैन होल बनाना अएगा थो आपको यह मेरा साइड है क्या है साइड को काटके आदमी को भूसने के लिए युगार बना देता है उसी को बोलते में ओल ताकि गाकि डर ग्रम तूट जाए तब पल्टी हो जाए तो आदमी जब होगा रोग का तो आदमी में होल में रहेगा ताकि उसको मार्चोट से बच जाए और इसका हम बताएंगे डामेंशन बताएंगे कितना किता इंटर्वल पर रखते इसको इसको जनरली 10 मिटर के इंटर्वल पर आपको क्या बनाना में होल बनाना है लेकिन ग्रेडियेंट आपका 1-6 से कम 1-6 से क्या है कम 1-6 से ग्रेडियेंट कम है लेज देन 1-6 से तब आपको कितना इंटर्वल पर करना है में होल 20 मिटर पर अब इसका साइज देख लिजिए ठीक है क्या बता रहे है इसका डामेंशन डाय डामेंशन हाइट किता रखते है में नों का 1.8 मिटर हाइट किता रहता है 1.8 मिटर किता रहता है 1.2 मिटर और विट्थ विट्थ में थ्यान रख लेगा हाइट 1.8 मिटर रखते हैं जो मैं जिल उचा से उचा दिए इसमें आसानी से खुच देख 1.2 मिटर रहते हैं अब जो विट्थ तक चोड़ा ही वो इस आधार पर रखा है यहां पर बताएंगे हम कि आदमी तो असानी सकता लेकिन टोब उसके अंदर ना फूसे इसलिए विट्थ जो है कि जिरो पॉइंट सेवाउं मीटर से कम नहीं रखते हैं और एक मिटर से अधिक नहीं रखते हैं क्या बोले बाबू वीट्थ जो है जियादा एक मिटर से ज्यादा रख देंगे तो गुश ज्याएगा जियो पॉइंट सेंफाइगे तो आदि नहीं भुश पाएगा जो मोटा से मोटा आद मी उसको हिसाब में रखकार किये ठीक हे तो जीरो पर बोल दिया यादी हो गया होगा और टेथ 1.2 मिटर हाइट 1.8 मिटर यह सबसे जो टाले स्टाथ में होगा उसको ध्यान में रखके फिगा दिया है और यह किया रखेगा इन जनरल कंडिसन में नोर्ट 10 मिटर केंट्रोल पर रहता है ग्रेडियंट वन इंशित से काम है तक 20 मिटर केंट्रोल पर लेगा ठीक है और कुछ है अब यह बताए कि जो सेट अब निधारित होता है उसको को निधारित करेगा को भी कर देगा क्या कि जो ट्रामर रहा हूँ यह वहां का जो भी आद्मी को इक करता हो अपने हिसाब से कभी 5 बांदे कर तभी 10 बांदेगा कि एक बार में कितना थाली नीचे बेजेंगे और कितना भरती जो है कोई लागते बारा वाट्र लोडेट ट्रॉप्स एक बार में एक सेट में राएगे उसको को निधारित करेगा माइंड का मैंजर निधारित करेगा ठीक है और आप कभी देखें होंगे ऐसा एक कोई हालेश ट्रेक है क्या है यह उपर से नीचे के तरह पार और यहां पर मालोग कई बार हमको फेश चलाना होता है यहां पर क्या चल रहा है तो हो सकता है यहां पर जो मेरा आदमी कम कर रहा है यह रसा पूप जाए यया को करन सवाए को मार दें 넣क अधे वी पर करते है अधैसि केस में क्या करते बपर पर फशे बफर करते तक ज्यादा बड़ा वीडियों लेगा तो आपको भी देखेगा हम दो से तीन जाल एंट्री को बेजेंगे और उसके आदार पर बेजेंगे क्या बहुत है और आपका जो टेक्नलोजी का पुस्ता कर उससे बेजेंगे कि आपने बुस्टर का नाम सुना है और इससे में आपको ब्लास्टिंग करना है तो क्या लगाते हैं उसमें बुस्टर कुन को बुष्टर थे ओसी जी आप्राइमर रही आप्रामेक्स बोते हैं प्रामेक्स यह ओ सीजी का और प्रामेक्सका विवोडी कितना होता है token 7000 कर सेवन थाजोड जर मीटर जबूल विवोडी वेलोसिकी अब डिटूनेशन अब कि यतने भी है है हाई सोथ इनका कि इस На से 5,000 मीटर पर सेकंड के रेंज में राता है शीयरेया एप historia और एक्स्प JAKE Sutton में आपको चोटासजाइद की हुआ है ये ऐसे का फूल फॉर्म क्या है तो यह सब चीज भी अल्का फूल का दिखते रहें पी टेल में क्या होता पर फढ़े तो प्यांट आपकी से इसे एडा एक में पूर्ण अब यह बता ही है एक नाम सुनियोंगे आप NH4NO3 क्या सुनियोंगे ना NH4NO3 क्या बोलते इसको आमोनियाम नाइट्रेड क्या बोलते हैं अमोनियाम नाइट्रेड साथ हम एन लिकले आन मतला आमोनियम नाइट्रेड नह पोर इन वो त्री दिस इस इस वेरी इंटरस्टिंग कंपोर और इट इस यूज इन वेरियस पर पर इस तीन टाइप से इसका इस्तमाल होता है ठीक है कभी क्या रखिएगा कभी कुछ सकता है इसको काय काय के लिए इस्तमाल करते हैं एक नमर अप्सिडाइजिंग एजेंट काय के थर्ड क्या है इस आफिए एक पूलिंग एजेंट जैसे परमिटर एक्स्प्रोसिव में जो अंडगावन में परमिटर एक्स्प्रोसिव इस्तमाल होता है और यह जो है आपका एने पोर नो-3 इसमें यूनिक प्रफ़र्टी है कि यह है एक्स्प्रोसिव भी है इस केपसिट Maar Nora कके भी पॉलिए लिए लillyगा कर इस कही होता है वह एक्सप्रोसिव जिसको डिटोटर के मदड़ से ब्लास्ट किया जाता हो हो जुआ हमको एक्चली बनानात अपर तक क्रिश तो उसके इस्तमाल करते बूस्टर इस्तेमाल करते और बूस्टर को भी विए उसको बुढते हैं ठीक है लेकिन योपका एसे भी है एसे में से उसको डारेक्ट डिट्रोटर से ब्लास्ट करके किसका मदब लेते हैं बूस्ट्रे का मदब लेते हैं ठीक है आज के लिए पे बाखी बादों देजिए